Hello friends, मैं हूं ज्योति सिंह और आप देख रहे हैं Success Path. आज की इस वीडियो में हम Soil Mechanics के जो चैप्टर पढ़ रहे हैं कंपैक्शन, उसमें हम नेक्स्ट पार्ट को देखने वाले हैं। नेक्स्ट पार्ट में जो भी आपके Chapter-6 में जो भी चैप्टर, अ, टॉपिक बचे हुए हैं उसको हम कवर करेंगे। कंपैक्शन में जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं उसको कवर करेंगे। एक पार्ट आपका ये कवर हो चुका है। तो पीछे की अगर वीडियो आप नहीं देखे तो पीछे की वीडियो आप Soil Mechanics के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ऐसे आपकी Railway Bridge and Tunnel की भी सीरीज यहाँ पर चलती है, तो उसका भी वीडियो आप उसके प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। स्थल संघनन की विधियाँ, जो Diploma Civil Engineering के 5th Semester के स्टूडेंट हैं उनके लिए है ये। उनका सब्जेक्ट है Soil Mechanics and Foundation Engineering का। तो उसमें अभी हम Soil Mechanics के पार्ट को देख रहे हैं। दो पार्ट आपका होगा, एक फाउंडेशन इंजीनियरिंग भी है। तो पहले हम Soil Mechanics के पार्ट को कवर कर लेंगे, फिर हम फाउंडेशन इंजीनियरिंग को पढ़ेंगे। तो चलिए हम देखते हैं आज स्थल संघनन की विधियाँ, यानी कि फील्ड मेथड्स ऑफ कंपैक्शन कौन-कौन से हैं। तो इंजीनियरिंग कार्यों हेतु मृदा का संघनन निम्न विधियों से किया जा सकता है। पहला आपका है हस्तविधि द्वारा, यानी कि मैनुअली, जिसे जैसे हम दुर्मुट के द्वारा करते हैं। दूसरा आपका है यांत्रिक विधियाँ, मैकेनिकल, मैकेनिकली मेथड, जिसे हम रोलरों के द्वारा करते हैं। कंपैक्शन आप समझ रहे होंगे, अगर नहीं समझ रहे तो पिछला वीडियो आप जरूर देखिएगा, इसका जो फर्स्ट पार्ट है उसमें आपको डिटेल बताया गया कंपैक्शन क्या होता है, संघनन इसकी हिंदी होती है, और जो भी हम मृदा की कुटाई करते हैं उसी को हम कंपैक्शन करते हैं। और पूरी डिटेल के लिए आप फर्स्ट जो पार्ट है इसका जरूर देख लीजिए, तभी आपको सेकंड पार्ट क्लियर होगा। तो स्थल संघनन की जो विधियां हैं, कंपैक्शन की जो सा-, अ, फील्ड मेथड्स हैं, उसके दो मेथड है। पहला आपका हस्तविधि और दूसरा आपका यांत्रिक विधि। हस्तविधि का मतलब यह है कि जो दुर्मुट के द्वारा हम हाथों से करते हैं, और दूसरा हम यांत्रिक विधि में रोलरों के द्वारा कंपैक्शन करते हैं सॉइल का। तो एक एक करके हम देखेंगे आपका हस्तविधि क्या होता है और यांत्रिक विधि क्या होता है। सबसे पहला आपका है हस्तविधि, यानी कि मैनुअली जो मेथड होता है। संघनन क्रिया पूर्ण कराने में इसमें दुर्मुटों का प्रयोग किया जाता है और यह विधि उन स्थलों के लिए है जहां रोलर आदि का प्रयोग संभव न हो सके। इसमें बांस का लंबा टुकड़ा होता है, इसमें निचले सिरे पर लोहे का भार यानी कि 2.5 केजी का लगा होता है। इसमें स्थल पर मृदा को 3 परतों में यानी कि 15-15 सेंटीमीटर में पानी छिड़क कर कुटाई की जाती है। तो इस प्रकार से हम दुर्मुट के द्वारा यहाँ पर कुटाई करते हैं। दुर्मुटों से सभी प्रकार की मृदाओं में कार्य किया जा सकता है। प्रथम परत की कुटाई करने के बाद खरोचने के बाद दूसरी परत डालकर कुटाई करनी चाहिए, इससे बॉन्डिंग अच्छी बनती है। तो इस प्रकार से मैनुअली जो आपका कंपैक्शन है वो करते हैं दुर्मुट के द्वारा। नेक्स्ट हम देखते हैं मा-, यांत्रिक विधि आपकी क्या है, मैकेनिकली मेथड क्या है। तो संघनन हेतु निम्न यंत्रों का हम प्रयोग में लाते हैं। कौन कौन से यंत्र है उसको हम देखते हैं। यहाँ पर देखने वाले हैं जो मैकेनिकली मेथड में जिनका यूज करके हम कंपैक्शन करते हैं। तो पहला आपका है रोलर, दूसरा आपका है वाइब्रेटर, तीसरा आपका है रैमर्स जिसको हम दुर्मुट बोलते हैं। तो पहला रोलर आपका क्या होता है, रोलर निम्न प्रकार के होते हैं, जैसे स्थैतिक रोलर और कंपनशील रोल-, रोलर, जो आपके दो प्रकार हो गए। स्थैतिक में आपके कौन कौन से आ जाते हैं, समतल पहिए वाले रोलर, यहाँ पर देख सकते हैं आप, समतल पहिए वाले roller, sheep foot roller, rubber tyre वाले रोलर, ग्रिड रोलर। जो ग्रिड रोलर है तो ये सभी आपके स्थैतिक रोलर में, स्टैटिक रोलर्स में आ जाते हैं। दूसरा आपका जो रोलर का टाइप्स है कंपनशील रोलर में, इसमें आपका हो जाता है समतल पहिए वाले कंपी रोलर, रबर टायर वाले कंपी रो-, रोलर। यहाँ पर दो प्रकार के हो गए, तो ये आपका रोलर का प्रकार हो गया। नेक्स्ट हमारा है वाइब्रेटर्स के यूज होता है और टेम्पर्स का भी यूज होता है। तो स्थैतिक रोलर हम देखते हैं क्या होता है, सभी को फिगर की मदद से भी हम देखेंगे। ये समतल पहिए वाले रोलर है, इसको हम देख सकते हैं फिगर में। इनका जो पहिया है वो बिल्कुल ये समतल होता है, तो ये आपके हो गए समतल पहिए वाले रोलर। इनसे हम क्या करते हैं, कंपैक्शन करते हैं। दूसरा हमारा है सी फुट रोलर। देखिए जो सी फुट रोलर होता है, इसका जो पहिया देखिए कैसा होता है, सी फुट रोलर, उसमें आपका समतल था। इसमें क्या है कि इन रोलरों में एक खोखला ड्रम होता है जो कि लोहे का होता है। इस ड्रम पर बाहर की ओर भेड़ के पैर के आकार के प्रक्षेप निकले होते हैं, इसलिए हम इनको सी फुट रोलर कहते हैं। यही उभार मृदा में प्रवेश करके मृदा को दबाते हैं, जिससे मृदा संघनित हो जाती है। ड्रम के खोखले भाग में होता है आपका आवश्यकता अनुसार रेत या मिट्टी भर दी जाती है, जिससे आपका रोलर का भार बढ़ जाता है। ये रोलर ट्रैक्टरों द्वारा खींचे जाते हैं। एक ट्रैक्टर एक ट्रैक्टर तीन रोलरों को खींच सकता है। ये 2.5 टन से 13 टन भार तक के हो सकते हैं। इन रोलरों में एक चक्कर में इनके पैरों द्वारा मृदा पर पड़ने वाला भार जो होता है निर्भर करता है। जो स्वयं सी फुट रोलर के कुल भार एक पैर के क्षेत्रफल एक समय में मृदा के संपर्क में आने वाले पैरों की संख्या तथा प्रत्येक ड्रम में पैरों की कुल संख्या पर निर्भर करता है। इनको हम सीप फुट रोलर क्यों कहते हैं, तो इनके सीप के पैर के आकार का इस पे बना होता है, इनके जो भी पहिए होते हैं, इसलिए हम इनको सीप फुट रोलर कहते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, और इनको हम ट्रैक्टरों के द्वारा खींचते हैं। नेक्स्ट हमारा है रबर टायर रोलर। ठीक है, इनका जो टायर होता है रबर का होता है, इसलिए हम इनको रबर टायर रोलर बोलते हैं। ये आपका हो गया रबर टायर रोलर जो इसमें आपको दिखाया गया है। इन सबसे हम कुटाई करते हैं, कंपैक्शन करते हैं सॉइल का। फिर हमारा है ग्रिड रोलर। ग्रिड रोलर कि ग्रिड रोलर जो आपका होता है, यहाँ पर देख सकते हैं, सड़कों की आधार सतह की कुटाई के लिए उचित रहते हैं। इनका जो भाग मृदा के संपर्क में संपर्क करता है उसका 3.7 सेंटीमीटर व्यास की लोहे की छड़ों को जाल, छड़ों की जाल बना देता है। छड़ों के बीच एक वर्ग बन जाता है। दो रोलर की धुरी पर, दो रोलर एक धुरी पर फिट होते हैं। इसमें रेत के भरे बोरे भार बढ़ाने के लिए रखे जाते हैं। इन रोलरों को ट्रैक्टर द्वारा खींचते हैं। रोलर का भार पंद्रह टन तक हो सकता है। जो रोलर होते हैं वो आपके खोखले होते हैं, उसमें हम रेत वगैरह डाल के उनका भार बढ़ा सकते हैं। तो इस प्रकार से उनसे हम कंपैक्शन करते हैं सॉइल का। ये अलग अलग प्रकार के रोलर थे। नेक्स्ट हमारा वाइब्रेटर। वाइब्रेटर क्या होता है? वाइब्रेटर रोलर जो होते हैं आपके कंपी रोलर, जब मृदाओं में कंपन कराते हैं तो इससे मृदा कण पास पास आ जाते हैं। इन रोलरों से अलग से, इन रोलरों में अलग से इंजन की व्यवस्था की जाती है। कंपन होने से मृदा का घनत्व बढ़ जाता है। कंपनों की आवृत्ति लगभग 2000 से 4000 कंपन प्रति मिनट हो सकती है। ये मुख्यतः संसंजनहीन मृदाओं जैसे बालू, बजरी आदि के लिए अत्यधिक उपयुक्त है। इन्हें जितनी धीमी गति से चलाया जाए उतनी अच्छी संघनन प्रक्रिया प्राप्त होती है। जिन स्थानों पर बड़े उपकरणों से संघनन करना संभव न हो वहाँ इन रोलरों से कार्य संपन्न कराया जा सकता है। बाजार में प्लेट टाइप वाइब्रेटर्स उपलब्ध है। तो ये आपका अगर बड़े रोलर जो होते हैं वो नहीं जा पाते, वहाँ पर ले जाना उनको संभव नहीं होता है, तो हम इन वाइब्रेटर्स का यूज़ करके वहाँ पर कंपैक्शन कर लेते हैं। यहाँ पर देख रहा होगा आपको वाइब्रेटर्स, ये दोनों, ठीक है, ये आपका वाइब्रेटर्स है, इससे भी हम कंपैक्शन करते हैं। नेक्स्ट हमारा है संघनन उपकरण का चुनाव। संघनन जो उपकरण है उसका चुनाव हम कैसे करेंगे? तो संघनन हेतु उपकरणों का चुनाव निम्न बातों पर निर्भर करता है। पहला आपका है मृदा का प्रकार, प्रोजेक्ट का आकार, संघनन की आवश्यकता, मृदा का जलांश। तो ये सभी आपके उपकरण का चुनाव है, कैसे हम करेंगे? तो इन सभी बातों पर ध्यान देकर हम संघनन उपकरण का चुनाव करते हैं। कोई भी उपकरण प्रत्येक दशा के लिए उपयुक्त नहीं होता है। निम्न तालिका में अलग अलग मृदाओं के लिए उपकरण का चुनाव दिया गया है। जैसे आपका ये तालिका दी हुई है, उपकरण का प्रकार है और फिर आपका है मृदा का प्रकार, किस प्रकार के मृदा के लिए कौन सा उपकरण यूज चाहिए। ऐसे रोलर हो गया आपका, इसमें सी फुट रोलर है, समतल पहिए वाले रोलर है और वायु दाब टायर वाले रोलर है। तो ये किसके लिए उपयुक्त है? ये आपका सिल्टी युक्त मृदा, चिकनी मिट्टी, सिल्टी जो मृदा होती है, केवल ससंजक मृदा हेतु, टूटी हुई चट्टान, ग्रेवल, बालू आदि, बालू, ग्रेवल, सिल्टी मृदा आदि। तो ये तीन प्रकार थे और इन तीनों का यूज आपको बताया गया कि कौन से सवाल के लिए कौन से रोलर आपके यूज किए जाते हैं। फिर आपका है दुर्मुट, रैमर का यूज हम कहाँ करते हैं? प्रतिधारक दीवार जो रिटेनिंग वाल होते हैं, अंत्याधार एबटमेंट के पीछे पश्च भराव है तो वहाँ पर जो भराव हम करते हैं मिट्टी का, वहाँ पर हम वहाँ पर कंपैक्शन के लिए रैमर का यूज हम कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वाइब्रेटर्स, तो इसका यूज कहाँ करते हैं? कोड़ी कड़ों वाली मृदाओं जैसे ग्रेवल, बालू आदि के लिए हम वाइब्रेटर्स का यूज करते हैं कंपैक्शन में। नेक्स्ट हमारा है संघनन नियंत्रण, कंपैक्शन कंट्रोल क्या होता है? प्रयोगशाला में स्थल पर संघनन समय समय पर निरीक्षण करते रहना चाहिए एवं दोनों का तुलनात्मक अध्ययन बहुत आवश्यक है। स्थल से लाई गई मृदा का प्रयोगशाला में अनुकूलतम जलांश जो होता है ओएमसी एवं अधिकतम शुष्क घनत्व प्राप्त किया जाता है एवं स्थल पर घनत्व ज्ञात करके अधिकतम शुष्क घनत्व प्राप्त करते हैं। यदि स्थल पर प्रयोगशाला का पंचानवे परसेंट तक संघनन प्राप्त हो जाए तो संघनन कार्य अच्छा ही मान सकते हैं। समय समय पर यह कार्य करते रहना चाहिए। जब दोनों स्थानों का घनत्व समान प्राप्त हो जाए तो संघनन उत्तम माना जाएगा। मृदा का स्थल पर घनत्व ज्ञात करने की निम्नांकित विधि है, कौन कौन सी है? पहला आपका क्रोड कर्तन विधि और दूसरा आपका रेत प्रतिस्थापन विधि। जो हम मृदा का शुष्क घनत्व ज्ञात करते हैं तो उसकी आपकी मृदा का जो स्थल पर घनत्व हम ज्ञात करते हैं, उसकी ज्ञात करने की दो विधियाँ आपकी, जो विधियाँ जो दी गई है वो इंपॉर्टेंट है। जो आपकी पहली आपकी है कोर कटर मेथड और दूसरा आपका है सैंड रिप्लेसमेंट मेथड। तो इस, इसको हम डिटेल में देखेंगे, ये आपके प्रैक्टिकल होते हैं Soil Mechanics के। तो ये दोनों जो विधियाँ हैं इसको हम डिटेल देखने वाले हैं। कोर कटर मेथड आपका क्या होता है और रे, जो सैंड रिप्लेसमेंट मेथड होता है वो आपका क्या होता है। तो चलिए हम देखते हैं एक एक करके। जो सबसे पहला आपका जो मेथड है कोर कटर मेथड, ये हम करते क्या है, स्थल पर घनत्व ज्ञात करने के लिए हम कर रहे हैं ये विधि है। तो पहला आपका है कोर कटर मेथड, क्रोड कर्तन विधि। क्रोड कर्तन विधि महीन कड़ी मृदाओं की स्थलीय घनत्व ज्ञात करने के लिए उपयुक्त होती है और ये फिगर में हम देख सकते हैं। इस विधि में निम्न उपकरण प्रयोग में लाए जाते हैं। कौन कौन से उपकरण यूज होते हैं? तो पहला आपका है बेलनाकार क्रोड कर्तक, जो 100 M M internal diameter and एक सौ सत्ताईस दशमलव चार एम एम हाइट की होती है। दूसरा आपका steel dolly, steel rammer, scraper, खुरचनी या खुरपा जो होता है, विद्युत भट्टी, भौतिक तुला, जो ट्रोवेल होता है, एल्यूमिनियम कंटेनर। तो ये सभी उपकरण यूज में आते हैं। इनका प्रोसीजर क्या है, विधि क्या है, वो भी हम देख ले, वो भी हम देख लेते हैं। कोर कटर मेथड का पहला आपका है, सर्वप्रथम कोर कर्तक का व्यास तथा ऊंचाई ज्ञात करके कोर कर्तक का आयतन मालूम कर लेंगे। कर्तक का आयतन बराबर होगा मृदा के आयतन के। दूसरा हमारा है कोर कर्तक का पक्का जो खाली भार होता है वो ज्ञात कर लेंगे, डाली का भार नहीं लेंगे। स्थल को साफ करके खुरचक से समतल कर लेना चाहिए। नेक्स्ट हमारा है, अब स्थल पर कोर कर्तक रखकर डाली लगाकर उस पर रैमर से आघात लगाते हुए भूमि के अंदर धंसाने का कार्य करेंगे। विशेष ध्यान रखें कि कर्तक भूमि में सीधा प्रवेश करे और कर्तक पूरा भूमि में धंस जाए। डाली का कार्य कर्तक को पूरा भूमि में धंसाने का है। कर्तक के धंसने के बाद डाली अलग कर लेनी चाहिए। अब खुरपे की मदद से कर्तक को भूमि से निकालें। ध्यान रखें कि कर्तक हिलने न पाए। कर्तक को मृदा सहित तोलें। कर्तक में मृदा निकालने के बाद मृदा का जलांश ज्ञात करते हैं। उपरोक्त विधि अपनाते हुए अपनाने के पश्चात स्थूल घनत्व ज्ञात कर लेते हैं। अभी हम आपको बताएंगे कैसे कैसे प्रैक्टिकल करते हैं इसका। तो यहाँ पर जो फार्मूला है स्थूल घनत्व का, डब्ल्यू अपन वी, जो वेट अपन वॉल्यूम होता है, वहाँ से हम ज्ञात कर लेते हैं। W equal to W two minus W one, यानी कि जो मृदा का शुष्क घनत्व हो गया, यानी पहले जो मृदा का भार लिए होंगे और बाद में उसको जब उसको हम सुखा के उसका भार लेते हैं तो उसका जो हम अंतर निकालते हैं वही आपका हो जाता है डब्ल्यू। तो यहाँ पर हम निकाल सकते हैं वाई बी जो bulk density W two minus W one upon V, W की जगह पे हम W two minus W one रख सकते हैं, यहाँ पर वही रख दिए हैं। और यहाँ पर हो गया डब्ल्यू बाई वी समीकरण एक से, तो Y B equal to Y D equal to Y B upon one plus W. तो यहाँ पर सारे मान हम रख देंगे। डब्ल्यू वन आपका क्या है, डब्ल्यू टू क्या है, डब्ल्यू क्या है, वाई बी क्या है, वी क्या है, वाई डी क्या है, तो सारे मान हम रख देंगे। और यहाँ से हम जो भी आपका है स्थल पर जो घनत्व निकालते हैं मृदा का, वो हम निकालेंगे।
अभी हम उपकरण उपकरण आपके कौन कौन से इसमें यूज हुआ है, ये आपका रैमर दिखाया गया है, ठीक। ये रैमर का ये हैंडल टाइप का होता है जिसको हम पकड़ते हैं, और यहाँ से नीचे जो भार लगा होता है आपका, जिससे हम कुटाई करते हैं, कंपैक्शन करते हैं, तो उस पर आपका लोड लगता है। तो यही आपका है। इसका देख सकते हैं, इसका माप दिया गया है एक सौ चालीस एम एम, पचहत्तर एम एम, ये चौड़ाई और इसकी हाइट दी गई है, और टोटल आपका यहाँ पर दिया गया है नौ सौ एम एम, ठीक है, टोटल हाइट मिला के हैंडल और जो भी लोड यहाँ पर लगा हुआ है उसका। तो ये आपका रैमर हो गया। दूसरा आपका डॉली दिया गया है, डॉली आपका यहाँ पर दिया गया है, और यहाँ पर देख सकते हैं सौ फाई इसका डया दिया गया है, बाहर से बाहर का, अंदर यहाँ पर देख सकते हैं सौ एम एम फाई का है, और फिर सिक्स एम एम इसका जो चौड़ाई यहाँ पर देख सकते हैं मोटाई दी गई है, ठीक है। एक सौ पंद्रह फाई आपका ऊपर का जो व्यास है वहाँ पर दिया गया है, और ये पच्चीस एम एम हाइट दी गई है, और ये भी आपका सौ फाई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हो गई। ये डाली का मॉप है। अभी हम यू बताएंगे कि यूज़ कैसे करते हैं इसका। नेक्स्ट हमारा है कटर। जो कटर आपका होता है मेन आपका यही होता है, ये आपका कटर दिखाया गया है, इस प्रकार से होता है। इसमें देखिए हार्ड कटिंग एज होते हैं साइड साइड में, एक सौ सत्ताईस दशमलव चार एम एम इसकी हाइट होती है, एक सौ पाँच फाई का ये दिया गया है व्यास इसका, और एक सौ पाँच सौ एम एम डया का दिया है अंदर से अंदर जो है, और दस एम एम ये नीचे का पार्ट्स, ठीक है। यही आपका कटर होता है। कैसे हम यूज़ करते हैं, क्या करते हैं हम कटर के ऊपर हम डॉली लगा देते हैं, ये जो डॉली आपकी दी है, और इसको हम क्या करते हैं ज़मीन पे स्थल पे जहाँ का हमको घनत्व ज्ञात करना होता है स्थल का, वहाँ पर ले जाकर हम इसको क्या करते हैं ज़मीन पर रख देते हैं सीधा, और ऊपर ऊपर से हम हथौड़े से, ठीक है, जो भी रैमर होगा हथौड़ा होगा उससे हम उस पर चोट करेंगे कि वो ज़मीन में अंदर धंस जाए सीधा, ठीक है। जैसे धंस जाता है तो हम डाली को बाहर निकाल लेते हैं उसके बाद से, और जो भी आपका ये रैमर होता है, सॉरी कटर होता है, कटर में कुछ मृदा आपकी इसमें क्या होती है फंस जाती है, ठीक है, कुछ मृदा आपकी रहती है यहाँ पर कटर में, ये कटर आपका नीचे पूरा ज़मीन में धंस जाएगा। और जब इसको हम क्या करें डाली ऊपर से पहले बाहर निकालेंगे, उसके बाद हम कटर को जब बाहर निकालते हैं तो इसके अंदर पूरी आपकी मृदा भरी हुई होती है, इसी मृदा का हम वेट कर लेते हैं, उसके बाद उसको सुखा लेते हैं, फिर हम उसका वेट करते हैं। तो इस प्रकार से आपको डब्लू वन डब्लू टू सारे मान आपको मिल जाते हैं, और वहाँ से स्थल की जो मृदा होती है उसका घनत्व हमें ज्ञात हो जाता है। तो डायरेक्ट हम स्थल पे ही करते हैं, साइड पे ही इसको करते हैं। नेक्स्ट हमारा है sand replacement method. Sand replacement method क्या है आपका, रेत प्रतिस्थापन परीक्षण स्थूल एवं महीन कण महीन कणी मृदाओं के लिए स्थलीय घनत्व ज्ञात करने के लिए किया जाता है। इस परीक्षण में मृदा का घनत्व रेत को बदलकर रेत को बदलकर प्राप्त किया जाता है, यानी कि रेत को रिप्लेस करके। इसको हम कैसे करेंगे इसको भी देखेंगे हम डिटेल में। इस परीक्षण में निम्न सामानों यानी कि उपकरणों की जरूरत होती है, कौन कौन से उपकरण की जरूरत होती है वो हम देख लेते हैं पहले। तो पहला आपका है रेत भरने का सिलेंडर, अंशांकन सिलेंडर, वर्गाकार धातु का ट्रे जिसके मध्य में गोलाकार छिद्र हो, मृदा को हटाने के लिए खुरचन, विद्युत भट्टी, तुला शीशे की प्लेट, शुष्क रेत सिक्स सिक्स हंड्रेड माइक्रोन चालनी से छना हुआ। तो अभी हम इसको भी देखेंगे कैसे प्रैक्टिकल करते हैं।
तो ये सभी आपके टेस्ट हैं Soil Mechanics के, इसको किया जाता है। विधि देख लीजिए, फिर हम इसको बताएंगे डिटेल में। ये आपका प्रोसीजर जो दिया हुआ है, इस परीक्षण में पर जो आपका सर्वप्रथम हम करते हैं रेत का स्थूल घनत्व ज्ञात करते हैं। इसके बाद रेल के, जो रेत के स्थूल घनत्व की मदद से मृदा का जो शुष्क घनत्व होता है, ड्राई डेंसिटी, उसको हम ज्ञात करते हैं। रेत आपका क्या होता है, फर्स्ट पॉइंट आपका क्या है, रेत बहाव सिलेंडर में 600 माइक्रोन चालनी से छनी हुई, छने हुए बालू भरेंगे। ध्यान रहे सिलेंडर 1 सेंटीमीटर खाली रहे ताकि जो बालू है छलक कर बाहर न गिरे, और इसे तौल लें। माना भार डब्ल्यू वन है। दूसरा आपका पॉइंट क्या है, अंशांकन पात्र के ऊपर रेत बहाव सिलेंडर को दोनों के केंद्र मिलाकर रखें। रेत बहाव सिलेंडर के शटर को खोल दें जिससे रेत अंशांकन पात्र या सिलेंडर में भरने लगेगा। जब पात्र भर जाए शटर को बंद कर देंगे। रेत बहाव सिलेंडर को बची हुई बालू के साथ तौल लें। माना भार डब्ल्यू टू है। नेक्स्ट हमारा है पुनः रेत भरा, जो रेत बहाव सिलेंडर में 600 माइक्रोन से छनी बालू 1 सेंटीमीटर का गैप रखते हुए भर दें। रेत बहाव सिलेंडर को समतल शीशे की प्लेट पर रखकर शटर को खोलें। जब बालू बहना बंद हो जाए तो शटर बंद कर दें और सिलेंडर में बचे रेत को तौल कर तौल लें। माना भार डब्ल्यू थ्री है। तो तीन भार आपको मिल गए। यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट के बारे में दिखाया जा रहा है। ये आपके हैंडल, ये आपके हैंडल लगी हुई है, ये आपका शटर लगा हुआ है, यहाँ से हम खोल देते हैं, बंद कर देते हैं। और ये आपका फ्लैंज है, ये फ्लैट सरफेस है। तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाई गई हैं। अभी यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट दिखाए गए, ये देख सकते हैं आप। बालू डालने वाला जो बेलन आपका है ये हो जाएगा। ये आपका कैलिब्रेशन जो आपके कंटेनर होते हैं, अंशांकन पात्र है, और ये आपका धातु का ट्रे होता है। इसमें एक गोल छिद्र होता है, होल होता है इसमें पूरा, ठीक है, आर पार दिखाई देता है। तो इस प्रकार से ट्रे की जरूरत पड़ती है। तो अभी हम देखेंगे कैसे हम करते हैं। इसके बाद बालू का स्थूल घनत्व ज्ञात कर लेंगे। अंशांकन पात्र प्लस शंक्वाकार भाग में रेत की मात्रा, ठीक है, ये आपका W one minus W two हो जाएगा। दूसरा हमारा है शंक्वाकार भाग में रेत की मात्रा W two minus W three. फिर आपका है अंशांकन पात्र में रेत की मात्रा, इसमें से ये माइनस कर लेंगे दोनों को आपस में। अंशांकन सिलेंडर का आयतन भी आपका हो जाएगा और अतः रेत का घनत्व जो होगा इस तरीके से हम निकाल लेंगे, W one minus W two minus W two minus W three upon V gram per centimetre cube से। तो इस प्रकार से सैंड रिप्लेसमेंट मेथड से हम यहाँ पर, अ, ज्ञात कर लेते हैं स्थूल घन, जो भी घनत्व हम ज्ञात करते हैं, अ, सॉइल का वो, ठीक है, यहाँ पर हमको मिल जाता है। जब इसको हम प्रैक्टिकल करेंगे तब आपको डिटेल क्लियर होगा। ये दोनों मेथड हम प्रैक्टिकल में देखेंगे Soil Mechanics के कैसे करते हैं। स्थलीय घनत्व तो कैसे ज्ञात करते हैं, तो स्थल को खुरचे की सहायता से साफ करके समतल करके वर्गाकार धातु की ट्रे स्थल पर रखें। ट्रे में बने छेद के व्यास के बराबर भूमि में छेद कर दें और छेद की गहराई जो होगी अंशांकन पात्र की गहराई के लगभग बराबर रखें। खुद ही मृदा की वो उसी ट्रे में रख कर लेंगे, रख लेंगे और तौल लेंगे। माना भार डब्ल्यू फोर है एवं रेत बहाव सिलेंडर में बालू भार, बालू भरकर, बालू भरकर तौल लें और माना भार डब्ल्यू फाइव है। जो आपका होता है कि जो, अ, आपका ट्रे था, ट्रे में आपका एक गोल छिद्र था, उसी छिद्र के बराबर हम स्थल पर छिद्र कर लेते हैं और वहाँ की जो मृदा निकलती है उसको हम वापस लेके तौल लेते हैं। अब रेत बहाव सिलेंडर को उसी खुदे हुए छेद पर रखेंगे और शटर को खोल देंगे। जब रेत का तल स्थिर हो जाए तब शटर बंद कर देंगे। सिलेंडर का बच्चे रेत सहित भार तौल लेंगे, माना यह भार डब्लू सिक्स है। गड्ढे से निकली मृदा का जलांश ज्ञात कर लेते हैं, माना जलांश ओमेगा है। उपरोक्त प्रक्रिया करने के बाद मृदा का स्थलीय शुष्क घनत्व ज्ञात करेंगे। खुदे गड्ढे व सिलेंडर के शंक्वाकार भाग में रेत जो आपके भाग में गए रेत का भार जो होगा W five minus W six होगा। पूर्व में शंक्वाकार भाग में रेत का भार जो होगा ज्ञात कर चुके हैं W two minus W three है। अतः गड्ढे में रेत का भार आपका क्या हो जाएगा W five minus W six जो अभी आपको मिला है और W two minus W three पहले हम ज्ञात कर चुके हैं। इससे हम और दूसरा निकाल सकते हैं जो आपके दूसरा पॉइंट दिया गया है स्थलीय घनत्व ज्ञात करना। इस प्रकार से हम रेत का घनत्व यहाँ से ज्ञात कर लेंगे जो ज्ञात कर चुके हैं। गड्ढे में भरे जो गड्ढे में रेत का आयतन है वो हम यहाँ से ज्ञात कर लेंगे इस फार्मूले से। W one W two W three W four आपको मिला था, डब्लू फाइव और डब्लू सिक्स आपको यहाँ से मिल गया। तो गड्ढे से निकली मृदा का भार डब्लू फोर आपका हो जाएगा। अतः मिट्टी का जो घनत्व होगा इस फार्मूले से हम निकाल लेंगे। अंश ज्ञात करने के लिए निम्न सूत्र से मृदा का शुष्क घनत्व ज्ञात करते हैं, Y D equal to Y B upon one plus omega. ये आपको पहले से ही पता है कि जब मृदा का जलांश ज्ञात रहता है तो उससे हम क्या करते हैं, निम्न सूत्र से शुष्क घनत्व ज्ञात कर लेते हैं। वाई डी आपका शुष्क घनत्व, वाई बी आपका स्थूल घनत्व, ओमेगा आपका जलांश है। नेक्स्ट आपका है प्रोक्टर सुई विधि, प्रोक्टर नीडल मेथड। इसका यूज हम कैसे करते हैं, तो प्रोक्टर सुई विधि से स्थल पर अतिशीघ्र जलांश ज्ञात किया जाता है। प्रोक्टर सुई को चित्र में हम देखेंगे। इस विधि में धसन प्रतिरोध की जांच करते हैं। जलांश जितना अधिक अधिक होगा। इस उपकरण में छड़ के सबसे नीचे के भाग में आवश्यकता के अनुसार जो अनुप्रस्थ खंड की वृत्ताकार एडॉप्टर लगा दी जाती है। यह व्यवस्था चूड़ियों द्वारा की जाती है, अर्थात कसने के लिए चूड़ियां बनी रहती है। नीडल पॉइंट को नीडल शंख में कस दिया जाता है। जो विधि आपकी होती है कैसी होती है, प्रोक्टर नीडल विधि को दो भागों में हम पूर्ण किया जाता है। जो आपके दो मेथड थे, आपके सैंड रिप्लेसमेंट और कोर कटर, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वही आपके ज़्यादातर यूज होते हैं। प्रयोगशाला में कैलिब्रेशन वक्र को प्लाट कर, करना और स्थल पर मृदा का बेधन प्रतिरोध ज्ञात करना। तो ये विधि आपकी है, ग्राफ बनाकर हम करते हैं यहाँ से। तो इसको हम डिटेल देखेंगे, जो भी अपना प्रैक्टिकल वगैरह करेंगे उसमें स्थल पर बेधन प्रतिरोध ज्ञात कर लेते हैं। तो इस प्रकार से ये चैप्टर आपका है यहाँ पर समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को कवर करेंगे। तो इसी तरह की वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। Soil Mechanics की भी, Railway Bridge and Tunnels की भी, सर्वे सेकंड की भी आपकी सीरीज स्टार्ट हो गई है। तो ऐसी वीडियोस के लिए आप चैनल पर बने रहिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे जो भी वीडियो की नोटिफिकेशन होगी आपको मिलती रहेगी।